मजाज लखनवी का एक शेर मुझे याद आता है कि हिजाब ए फितना परवर अब उठा लेती तो अच्छा था, खुद अपने हुस्न को पर्दा बना लेती तो अच्छा था। तेरे माथे की ये आंचल बहुत ही खूब है, लेकिन तो इस आंचल को परचम बना लेती तो अच्छा था। हमारे साथ आप जिन्हें देख रहे हैं रीवा की बेटी हैं और इन्होंने अपने आंचल को न सिर्फ परचम बनाया है बल्कि अब पूरे दुनिया में लहराने की कोशिश कर रहे हैं। नमस्ते, मेरा नाम अभिषेक है और आप देख रहे हैं Good Morning TV. तो हमारे साथ आज लता टंडन जी मौजूद हैं। Lata official Guinness world record के लिए अटेम्प्ट करने वाली हैं। आप किस लिए करने वाली हैं, कैसे करने वाली हैं, कब शुरुआत किया, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में इनका नाम आ, क्यों आ रहा है, ये सब अब बातचीत के दौरान आपको पता चलेगा। और थोड़ी सी इंट्रोडक्शन में ये बता दूँ कि आप रीवा से हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you very much.
तो सबसे पहले बताइए कि किस चीज़ के लिए आप ऑफिशियल अटेम्प्ट करने वाली हैं गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए।
गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का ऑफिशियल अटेम्प्ट है, मैं इंग्लिश में बोलूँगी, लॉन्गेस्ट कुकिंग मैराथन, जिसका मतलब है कि लगातार खाना बनाने का रिकॉर्ड है ये। और मैं टारगेट कर रही हूँ लगभग बहत्तर घंटे से ज़्यादा लगातार खाना बनाने का टारगेट है मेरा कि मैं लगातार सेवेंटी टू आवर्स खाना बनाती रहूँ बनाती रहूँ।
जनरली एक टाइम का खाना बनाने में बहुत खिचपिच होती है घर में, आपको ऐसा नहीं लगता लगातार बहत्तर घंटे बनाने में?
बिल्कुल, मैं बिल्कुल एक हाउसवाइफ रह चुकी हूँ, मैं हमेशा से शेफ़ नहीं थी। डेफिनेटली खिचपिच होता है, लेकिन बहत्तर घंटे का रिकॉर्ड आप इसको एक पैशन से जोड़ सकते हैं, जो कि एक शेफ़ पैशन है। एक ऐसी फीलिंग से जोड़ सकते हैं कि एक शेफ़ क्या कर सकता है अपने देश के लिए। बस इसी पैशन को जोड़ते हुए अपने देश के लिए कुछ करना था, तो सोचा ऐसा कुछ कर जाऊँ जो कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो और मेरे देश का और मेरे शहर का नाम रोशन कर सकूँ।
क्या लगता है आपको, कब आपको ये लगा कि मैं इस काबिल हूँ कि बहत्तर घंटे लगातार खाना बना सकती हूँ? शुरुआत कहाँ से हुई? बिल्कुल शुरू से अगर बात करें।
शुरुआत हुई ऐसी फीलिंग से जब आप अपने देश से दूर होते हो और आपको आपके देश की बहुत याद आ रही होती है और चाहते हो आपकी कुछ कर जाए, सिर्फ ऐसा कुछ कर जाए कि आपके देश का नाम हो। लंदन में ये फीलिंग आई 2017 में और इसको ऑफिशियल अटेम्प्ट का परमिशन मिला 2019 में जाके, और मैंने ये कोशिश की कि सितंबर तीन को आ, मैं इस ऑफिशियल अटेम्प्ट को लूँ और स्टार्ट करूँ। Let's see, भगवान ने चाहा तो मैं ज़रूर अमेरिका से ये रिकॉर्ड इंडिया लेके आऊँगी।
बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप बिल्कुल लेकर आएँ। तो आपको ये शुरुआत आपने लंदन से की और आपको लगा कि हम अपने शहर का नाम रोशन कर सकते हैं और अपनी इस प्रतिभा को, अपने इस पैशन को एक वर्ल्ड रिकॉर्ड के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। रीवा ही आप, अभी आप हमारी चर्चा हो रही थी आपसे, तो आपने बताया कि रीवा क्यों चूज़ किया, तो एक बार दर्शकों को बताइए कि रीवा ही क्यों?
Rewa ही क्यों? क्योंकि रीवा से मुझे बहुत प्यार है। मेरी जन्मभूमि रीवा है, मेरी शादी रीवा में हुई, इसलिए हर हिसाब से रीवा मेरे लिए सबसे लकी रहा है। और Guinness book of world record के सर्टिफिकेट में अगर नाम आएगा तो वो आएगा आप कहाँ से हैं और किस देश को बिलोंग करते हैं। तो डेफिनेटली रीवा के अलावा वो जगह हो ही नहीं सकती थी, इसलिए
क्या बात क्या बात है। तो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में तीन चीज़ें आती हैं, आपका नाम, आपकी एज और
नहीं, नाम, डेट और आपका शहर।
ओके, नाम, डेट और आपका शहर। तो शहर रीवा होगा लकीली, और नाम लता टंडन होगा, और डेट जिस डेट से ये स्टार्ट करेंगे, जिस दिन डेट को आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। अच्छा, ये पूछना चाहता हूँ कि आपको ऐसा भी लगा होगा, बहुत सारे होटल से आपको आया होगा कि आप हमारे यहाँ से करें, रिक्वेस्टेज आई होंगी।
बिल्कुल, ये रिकॉर्ड मैं कहीं से भी कर सकती थी। मुझे बहुत सारे होटल से डिमांड आया, लेकिन मुझे इसे अपने होटल होटल स्टार से करना था और अपने शहर से करना था।
अब सबसे बड़ी बड़ा सवाल, जब ने पह, पह, जब मैंने पहली बार देखा कि बहत्तर घंटे आप लगातार खाना बनाने वाली हैं, तो सबसे बड़ा और पहला सवाल यही था कि बहत्तर घंटे बिना सोए हुए ये कैसे पॉसिबल है?
ये पॉसिबल नहीं है, इसीलिए तो ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में आएगा। बहत्तर घंटे बिना सोए, बिना हाथ रुके लगातार खाना बनाना है। इसमें बहुत ही जेन्युइन ब्रेक्स मिलते हैं। इसमें Guinness book of world record में हर घंटे का पाँच मिनट का ब्रेक मिलता है, जो कि लगभग ना के बराबर होता है। ये सिर्फ प्रैक्टिस से होता है, जो कि डेढ़ साल से मैं लगभग योगा, मेडिटेशन, जिम, इन सबसे इस इस प्रैक्टिस को कर रही हूँ और अपनी नींद को जीतने का हर भरसक प्रयास कर रही हूँ।
अभी का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है वो अड़सठ घंटे तीस मिनट और एक सेकंड का है, उसको आप ब्रेक करने वाले हैं। इतना सारा खाना जब बनेगा, बहत्तर घंटे आप लगातार खाना बनाओगे तो बहुत ज़्यादा बल्क में खाना बनेगा, तो ये खाना कहाँ जाएगा?
ये खाना जो है ऐसा नहीं था कि बल्क में ही बनाना था, मैं खाना अपने हिसाब से, अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम में भी बना सकती थी, लेकिन क्योंकि एक एक फीलिंग रहती है लोगों को खिलाने की, जैसे साईं राम ने ना ज़िंदगी भर लोगों को खाना खिलाया, भूखों को खाना खिलाया, मैं उनको बहुत मानती हूँ, वो मेरे लिए शेफ़ साईं है, मेरे कलनरी इंस्पिरेशन है एक्चुअली। तो इस पूरे इवेंट को हमने एक बल्क इवेंट में कन्वर्ट किया। हम चाहते थे कि इस दौरान मैं बहत्तर घंटे खेल बनाती रहूँ, मेरी टीम आए हुए हर इंसान को जो भी रिकॉर्ड में आए, मैं सबको इनवाइट भी करती हूँ, सब आए मेरे रिकॉर्ड में और ज़रूर आए और प्रसाद ग्रहण करें। और जो भी खाना बचता है, बचेगा तो नहीं लेकिन बचता है, तो वो सब ऑर्फनेजेस, टेम्पल्स और इन सब में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, ताकि एक भी खाने को हम वेस्ट ना करें, क्योंकि उसकी बहुत वैल्यू है।
तीन सितंबर से आपका जो ये अटेम्प्ट है वो शुरू होने वाला है स्टार होटल रीवा में। कौन सी टीम आएगी गिनीज बुक रिकॉर्ड की टीम आएगी यहाँ पर उसको जज करने और कैसे ये पूरा जज होगा, कैसे बहत्तर घंटे लगातार इस पर निगरानी रखी जाएगी?
लगभग बहत्तर घंटे से ज़्यादा का ये रिकॉर्ड चलेगा। टीम लंदन से तो कोई भी नहीं आएगी। ये रिकॉर्डिंग होगी स्टैटिक कैमरास पे, हर एक सेकंड की रिकॉर्डिंग लंदन जाएगी और ऑनलाइन भी मुझे टैली किया जाएगा ऑल the time वहाँ से। और कई तरह के प्रॉज एंड कॉन्स हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो गिनीज हम पे देता है और उसके अंतर्गत कई विटनेसेस और कई टाइम कीपर्स के डेटाज हमें सबमिट करने पड़ेंगे गिनीज में। उसके बाद इस रिकॉर्ड की पूरी स्क्रूटनी होगी और उसके बाद वहाँ से ये रिकॉर्ड अटेम्प्ट सक्सेसफुल हुआ कि नहीं ये हमें बताया जाएगा और उस दिन मुझे सर्टिफाई किया जाएगा लंदन में।
अगर अनफॉर्चुनेट ऐसा हो जाता है कि पावर कट आउट हो गया या फिर इंटरनेट का कनेक्शन जो है वो टूट गया, तो फिर आप उस स्थिति में क्या करें?
उस स्थिति में हमें गिनीज को हर तरह की इंफॉर्मेशन देनी होगी कि इतने बजे से इतने मिनट के अंतर्गत कटआउट हुआ और इतने बजे से इतने मिनट वापस आया। उस डेटा के दौरान सीसीटीवी कैमरास जो कि नाइट विजन्स और इस तरह के कटआउट्स के दौरान काम आते हैं, उसका डेटा उन्हें सबमिट किया जाएगा। मतलब हम किसी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ एविडेंसेस में नहीं कर सकते गिनीज को लेके।
वैसे आपकी तैयारियाँ तो और होंगी, कुछ सब्स्टिट्यूट होंगे जिसके लिए मतलब या ऐसा कुछ अगर प्रॉब्लम होती है तो वो सब तैयारियाँ हो गई होंगी।
सारे सब्सटीट्यूट्स हैं बेसिकली इन्वर्टर्स से लेके जनरेटर्स से लेके इमरजेंसी लाइट्स से लेके सीसी टैम सीसीटीवी कैमरा के नाइट विजन से लेके हर तरीके का अरेंजमेंट हमने किया हुआ है अपने इस रिकॉर्ड रिकॉर्ड के दौरान।
क्या बात है। तो पूरी तैयारी के साथ अब उतर रही हैं। तीन सितंबर से ये शुरू होगा और लगातार बहत्तर घंटे लगभग छः सात तारीख को ये पता चले कि पूरे दिन पूरी रात ये खाना बना रही हैं, खाना बना रही हैं, खाना बना रही हैं। कितने सारे लोग लगेंगे आपके साथ? टीम में काम कर सकते हैं आप?
बिल्कुल, मैं वैसे तो ये इंडिविजुअल रिकॉर्ड है, मैं ही होंगी जो किचन में काम कर रही होंगी, मतलब मेरे ऊपर ही रूल्स रहेंगे, जो कंटिन्यूटी रहेगी। हाँ, बैक टीम में मेरी किचन टीम रहेगी जो कि मुझे सप्लाई करती रहेगी, कुछ चीज़ें काट के देगी, सब्जियाँ और चावल और दाल और इस तरह की चीज़ें सप्लाई वहाँ से होती रहेंगी। एक टीम मेरी एविडेंस टीम के ऊपर लगेगी जो कि विटनेसेस और टाइम कीपर्स की हेल्प करती रहेगी। एक टीम खाने की डिस्ट्रीब्यूशन में होगी जहाँ की लोग आएंगे और हम उन्हें बाइज्जत सर्व करेंगे। तो और एक टीम जो कि सबसे इंपॉर्टेंट टीम है कावेरी कॉलिंग, जो मैंने एग्जीबिशन प्लान किया है लोगों के लिए, वहाँ पे वॉलंटियर्स रहेंगे टू इन्फॉर्म। तो ये सब लोग मिल के इस रिकॉर्ड को संभव करेंगे।
बहुत बढ़िया आपका प्रयास है और सबसे बढ़िया ये है कि आप इतना सारा खाना लोगों को फ्री में सर्व करेंगे। और एक अभी वर्ड आपने कहा कावे, कावेरी कॉलिंग, ये क्या है ये बता दीजिए।
एक्चुअली इसको बताने में मुझे अत्यंत खुशी हो रही है क्योंकि मैं जुड़ी हुई हूँ एक ईशा फाउंडेशन करके इंस्टीट्यूट से, जो सदगुरु जी के दौरान द्वारा ऑपरेट होता है। और उसमें तीन सितंबर को ही सदगुरु जी थर्ड कावेरी कॉलिंग करके एक सोशल इवेंट लॉन्च कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत planting trees, saving earth and conserve water का एक इंटेंशन है। और मैं चाहती हूँ लोग अवेयर हों, आज जो पानी की स्थिति है Rewa और चारों ओर और हमारे देश में, उसके लिए अवेयर हों और ज़रूर बढ़ें और कंट्रीब्यूट करें।
आप लंदन में रही हैं, बहुत सारे देशों में आपने घूमा है, खाना खाया है, खाना बनाया है। सबसे फेवरेट फूड कहाँ का लगता है आपको?
मेरा personal favourite definitely as a Indian तो इंडियन क्यूजीन है, बट हाँ उससे बाहर निकल के अगर देखा जाए कि देश में इतने क्यूजीन्स हैं तो comparative Italian cuisine will be my favourite. मतलब इटालियन बहुत पसंद करती हूँ मैं।
जब बाहर के देशों में आप जाती हैं तो वहाँ के लोगों का रिएक्शन कैसा होता है यहाँ के फूड को लेकर, इंडियन फूड को लेकर?
अगर मैंने बता दिया कि मैं इंडिया से आई हूँ तो लोगों की आंखें चमक जाती हैं। बाहर इंडियन क्यूजीन की बहुत रिस्पेक्ट है, बहुत पसंद किया जाता है इंडियन क्यूजीन को और ये मुझे बहुत खुशी देता है।
पहला क्या वो लोग स्पाइसी और क्या बोलते होंगे कि क्या इंडियन?
हाँ, थोड़ा सा ये है कि इंडियन क्यूजीन को हमेशा करीज और स्पाइसेस से कंपेयर किया जाता है, लेकिन मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं उन्हें बताऊं कि ऐसा कुछ नहीं है। हमारे देश में ढेर सारी वैरायटी है, बहुत बहुत तरीके का खाना है हमारे पास।
क्या बात है। शेफ्स की स्थिति पर अगर बात करें तो इंडिया में क्या है और बाहर के देशों में आप कैसा देखती हैं?
कंडीशन वाइज देखा जाए तो बाहर शेफ्स को बहुत इज्जत दी जाती है कंपैरेटिव टू इंडिया। मतलब अगर हम इटली चले जाएं तो मेन कोर्स के बाद हेड शेफ के हाथ तक चूमे जाते हैं। हमारे लिए वहाँ, मतलब मैंने जब लंदन में काम किया तो मुझे लगा कि हम एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, एक बहुत जिम्मेदारी है, हम खाना खिला रहे हैं। हमारे पास भी यूनिफॉर्म है जैसे डॉक्टर्स और आर्मी पर्सन के पास होती है, तो एक जिम्मेदारी है हमारा खाना खिलाना। तो डेफिनेटली इंडिया के कंपैरिजन में बाहर शेफ्स की बहुत इज्जत है कंपैरेटिव।
यहाँ स्थिति थोड़ी सी ठीक नहीं है, उसको ठीक करना चाहिए। क्या क्या लगता है आपको कैसे ठीक होगी?
अब मैं इतनी बड़ी तो मैं वक्ता और वो नहीं हूँ जो मैं बता पाऊँ आपको कैसे ठीक हो सकता है। डेफिनेटली इंडियन क्यूजीन का जब इतना नाम है तो डेफिनेटली हमें इंडियन क्यूजीन को बाहर ले जाना चाहिए, इसको एक्सप्लोर कराना चाहिए, इसको रिस्पेक्ट देनी चाहिए, हाइजीन और स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करना चाहिए हमारे किचन्स में। तो मुझे लगता है कि इसको डेफिनेटली बहुत इज्जत मिलेगी बाहर भी।
आज की स्थिति ऐसी है कि लोग स्पेशली गर्ल्स भी और बॉयज़ भी सभी खाना बनाने से थोड़ा सा कतराते हैं। जिनका पैसा है उनको छोड़ दिया जाए तो घर में अक्सर कि खाना नहीं बनाना है, और लड़कियां इस बात को लेकर के भी कि हम खाने बनाने के लिए सिर्फ पैदा नहीं हुए हैं, और आप उस दौर में बहत्तर घंटे लगातार खाना बना रही हैं, कैसा लग रहा है? मतलब क्या सोच है आपकी?
छोटी सी बात है, अगर आप अपने हाथ से खाना बनाते हैं तो उसकी फ्रीक्वेंसी, उसमें जो आप फीलिंग डालते हैं और अपने घर वालों को खिलाते हैं, बहुत ही अलग होती है। मैं ऐसा मानती हूँ। तो मैं ऐसा मानती हूँ कि चाहे लड़का हो लड़की हो, हर किसी को अपने हाथ से खाना बना के खाना चाहिए और खिलाना चाहिए। ये कोई फीलिंग नहीं है कि मैं लड़की हूँ तो मैं खाना बनाऊंगी और मैं इसी के लिए पैदा हुई हूँ। खाना बनाना एक पूजा के समान है मेरे लिए तो डेफिनेटली
ये अलग अलग सवाल भी मेरा हो सकता है कि थोड़ा सा डिफरेंट हो, <laughs> क्योंकि सवाल भी मैंने थोड़ा सा घुमा के पूछ दिया है। चलिए, अब ये मैं जानना चाहता हूँ कि क्या मैसेज देना चाहती हैं और क्या बोलना चाहती हैं रीवा के लोगों के लिए? मैसेज नहीं रीवा के लोगों के लिए क्या बोलना चाहती हैं कि आपके लिए प्रेयर करें और अपील क्या है? क्या ये बड़ी गर्व की बात है हमारे लिए कि ये वर्ल्ड रिकॉर्ड आने वाला है? तो हम लोग कैसा सपोर्ट चाहती हैं आप हमसे या पूरे रीवा वासी?
मैं दिल से एक बात बोलना चाहती हूँ कि मैंने बहुत मेहनत की है, पिछले डेढ़ साल से मेहनत कर रही हूँ, लेकिन मैं नहीं बोल सकती कि ये रिकॉर्ड मैं ला पाऊँगी या नहीं। लेकिन सिर्फ रिकॉर्ड तभी आएगा जब आप सबकी विशेज़ और प्रेयर्स मेरे साथ होंगी। तो मैं चाहती हूँ कि आप सब मिलके मेरे लिए प्रेयर करें। You are all most welcome to attend this record. आप आएँ, मुझे मोटिवेट करें, इंस्पायर करें और uh, बस थैंक यू.
बहुत धन्यवाद और मेरी विश है कि आप अमेरिका वाला अड़सठ घंटे तीस मिनट और एक सेकंड का रिकॉर्ड ब्रेक करें और रीवा वाला अपना बिल्कुल शुद्ध प्योर रिकॉर्ड हमारे पास लाए जो कि बहत्तर घंटे से ज़्यादा का हो। आप सभी से मेरी अपील है कि आप भी तीन सितंबर से छः सितंबर तक रीवा के स्टार होटल में आमंत्रित हैं। शेफ लता टंडन के हाथों का स्वादिष्ट खाना खाइए और उन्हें आशीर्वाद दीजिए और प्रेयर करिए भगवान से कि वो ये रिकॉर्ड ब्रेक करें और अपना नया शुद्ध देसी रिकॉर्ड रीवा के नाम का ले आएँ। इसी आशा और विश्वास के साथ फिर मिलेंगे जब इनका रिकॉर्ड ब्रेक हो जाएगा, मतलब जब ये रिकॉर्ड ब्रेक कर लेंगी और इनसे बात करेंगे और शुभकामनाएं देंगे। तब तक के लिए बने रहिए Good Morning TV के साथ। धन्यवाद।